Hi friends, very good afternoon. तो मैं आपके लिए लेके आ गया हूं एक वीडियो जो कि ESI topic for SIDBI Grade A very important है, right. Measurement of growth, obviously हम इसमें स्टैटिक पार्ट भी देखेंगे, उसके साथ हम Measurement of Growth से जुड़ा हुआ जो भी लेटेस्ट डेटा है उसको भी हम पढ़ लेंगे। तो इस वीडियो को देखने का फायदा क्या है आपका? फायदा नंबर एक इस, आप इस टॉपिक का कुछ स्टैटिक पोर्शन को आप सीख जाओगे। दूसरा फायदा यह है कि जो करंट अफेयर रिलेटेड है इससे वो भी आप सीख जाओगे। So friends, let's begin. Welcome to ixamBee. Very good afternoon to all of you. सबसे पहले हम शुरू करते हैं नेशनल इनकम, राइट। तो देखो, ये नेशनल इनकम आपने कई बार न्यूज में सुना है, सुना है और नेशनल इनकम को आप एक सिनोनिम टर्म से सुने हो which is called GDP, ठीक है। National income usually GDP GDP बात करते रहते हैं, चाहे न्यूज़पेपर हो या चाहे प्रिंट मीडिया हो। बट ऐसे स्टूडेंट, क्या आपको समझ है जीडीपी टर्म क्या है, right. So GDP is the way to measure the economy, ठीक है। Measuring was always a riddle. तो इकोनॉमिक, ये जो जीडीपी टर्म है इसको सबसे पहले यूएस के एक इकोनॉमिस्ट साइमन कुंट्स ने 1934 में यूज किया था। अब अगर हमको जीडीपी कैलकुलेट करना आ गया तो हम जीडीपी के साथ साथ एनडीपी, जीएनपी, एनएनपी और भी सारे जो अलग-अलग मैक्रो इकोनॉमिक आइडेंटिटीज हैं उनको भी निकाल सकते हैं। अब आप सोच रहे हो कि जीडीपी में मैंने क्यों ये इंडिया का फ्लैग लगा के रखा है। तो देखो, जीडीपी का जो डेफिनेशन है वो बड़ा सिंपल है, ऑल गुड्स एंड सर्विस, ठीक है, all goods plus service produced within the geographical boundary, ठीक है, with in the geographical boundary. तो आप ये इंडिया का मैप देखो, इसके अंदर जो भी गुड्स या सर्विसेज बन रहे हैं वो सारा जीडीपी में कैलकुलेट होता है। अब चाहे वो इंडियन कंपनी बनाए चाहे वो फॉरेन कंपनी बनाए, उससे फर्क नहीं पड़ता, बस जियोग्राफिकल बाउंड्री के अंदर में बनना चाहिए तो इंडिया के जीडीपी में काउंट होगा। I hope ये क्लियर है। बढ़ते हैं आगे। अब जब बात हम मेजरमेंट भी कर रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है, एक दिमाग में एक सवाल आता है कि मेजरमेंट भाई नापते कैसे हैं। सो देखो, नापने का तीन मेजर है, मतलब ये जो मैंने बता रहा हूँ ना Measurement of Growth, तो there are three ways how you can measure the GDP. Number one is the product or value added method, number two is expenditure method, number three is income method. ये बड़ा बड़ा इजी चीज है। देखो, the product और, uh, वैल्यू एडेड मेथड है ना, इससे जब आप जीडीपी को निकालते हो तो आपको क्या मिलता है, GVA at the rate basic price. क्या मिलता है, GVA at the rate basic price. लेकिन ये होता क्या है वो हम एक छोटे से एग्जांपल से समझ लें। फॉर एग्जांपल, आपको ब्रेड बनाना है, क्या बनाना है, ब्रेड।
तो अगर आपको ब्रेड बनाना है तो इसमें क्या-क्या प्रोसेस इन्वॉल्व है, आपको क्या-क्या चाहिए। सबसे पहले आपको वीट चाहिए, वीट से आप फ्लोर में कन्वर्ट करोगे, फ्लोर से आप उसको डॉ में कन्वर्ट करोगे, डॉ से आप उसको क्या करोगे, ओवन में डालोगे, उससे क्या बनेगा, ब्रेड बनेगा। उसके बाद उसको आप पैक करोगे, उसके बाद वो मार्केट में सेल्स में जाएगा। तो ये पूरा प्रोसेस इन्वॉल्व है। तो देखो आइडियलिस्टिक कंडीशन में अगर आप देखोगे ब्रेड का बनना पॉसिबल तभी हुआ है जब वीट है, राइट। तो इसका मतलब ये रॉ मटेरियल हुआ एंड इस रॉ मटेरियल को प्रोसेस करने के लिए मल्टीपल स्टेप्स से गुजरना पड़ा एंड ये स्टेप्स में हर स्टेप ने आपने क्या किया है, आपने वैल्यू, वैल्यू ऐड किया है। ये जो वैल्यू आप हर स्टेप में ऐड कर रहे हो उसका जो समेशन है प्लस प्लस, मतलब हर स्टेप में आप जो value step one to step two, step two to step three, step three to step four and so on, her step में आप जो वैल्यू ऐड कर रहे हो आप उसको जब प्लस कर दोगे तो आप एक्चुअली इस मेथड से GVA at the rate basic price को कैलकुलेट कर रहे हो। ठीक है, आई होप यहां तक आपको क्लियर हो गया है। अब बात करते हैं एक्सपेंडिचर मेथड की। ये भी बड़ा सिंपल है, इसमें एक फॉर्मूला है C plus I plus G plus X minus M. मतलब सी का मतलब क्या है, प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन। आप, मैं, चाहे देश का राष्ट्रपति हो या प्रधानमंत्री, जो देशवासी हैं वो कितना कंज्यूम कर रही है वो सारा का प्लस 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 ये सी वाले पार्ट में गिना जाएगा। आई मतलब इन्वेस्टमेंट। जैसे कि आपने देखा होगा अपने पिताजी माताजी को, अपने फ्रेंड सर्कल में भी जो आपके जो बड़े भाई या बहन हैं उनको आपने देखे होंगे जो इन्वेस्ट करते हैं, गोल्ड में पैसा लगाते हैं, बॉन्ड में पैसा लगाते हैं, शेयर्स में पैसा लगाते हैं। तो आइडियली ये सब क्या कहलाता है, इन्वेस्टमेंट या नया घर खरीदना, वो भी इन्वेस्टमेंट में आता है। ठीक है, जी का मतलब क्या है, बड़ा सिंपल है, गवर्नमेंट एक्सपेंसेस, गवर्नमेंट चलने के लिए जो पैसा चाहिए, प्लस गवर्नमेंट जो खरीदती है प्रोक्योरमेंट वो, प्लस जो गवर्नमेंट सैलरी देती है लोगों को, ये सारा एक्सपेंसेस जी वाले पार्ट में गिन लिया जाता है। प्लस एक्स माइनस एम मतलब एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट। ठीक है, एक्स का मतलब होता है एक्सपोर्ट, एम का मतलब होता है इंपोर्ट, मतलब एक्सटर्नल फैक्टर। अभी आप एक चीज समझो, इंडिया में क्या ज्यादा है, इंडिया में हम इंपोर्ट ज्यादा करते हैं, एक्सपोर्ट कम करते हैं इन टर्म्स ऑफ वैल्यू। तो ओवरऑल इसका जो एक्स माइनस एम का वैल्यू आता है ये नेगेटिव में आता है, मतलब ये सी आई जी से टोटल ये अमाउंट माइनस हो जाता है। तो जो जीडीपी निकल के आता है उसको बोलते हैं एक्सपेंडिचर मेथड, एंड वो जो जीडीपी निकल के आता है उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं GDP at the rate current market price, ठीक है, CMP, GDP at the rate क्या बोलते हैं, current market price. I hope यहां तक आपको क्लियर है। अब हम बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट में इनकम मेथड में, ठीक। अच्छा, यहाँ पे एक चीज और समझने का है, आप देखो यहाँ पे GDP at the rate current market price आया, लेकिन यहाँ पे आया GVA at the rate basic price. तो ये डिफरेंस क्यों है? तो बड़ा सिंपल है। देखो, कोई भी एक प्रोडक्ट जब बनता है, अब ये एक्सपेंडिचर मेथड में क्या पॉजिटिव पार्ट है, हम हर चीज का मार्केट वैल्यू को गिन रहे हैं। कंजम्पशन मतलब मैंने अगर एक पार्ले जी खाया है तो गवर्नमेंट ये सी वाले पार्ट में उसका पाँच रुपए गिन लेगा। अब उस पाँच रुपए में तो टैक्स भी इंक्लूडेड है ना, मैक्सिमम रिटेल प्राइस, तो इसीलिए करंट मार्केट प्राइस आता है। लेकिन इस जीवीए में अगर हम क्या करेंगे, प्लस टैक्स करेंगे, माइनस सब्सिडी करेंगे, इसको ओवरऑल बोलते हैं नेट टैक्स। क्या बोलते हैं? Net tax. तो अगर हम GVA at the rate basic price में प्लस टैक्स माइनस सब्सिडी करेंगे तो हमको मिल जाएगा GDP at the rate current market price. I hope ये आपको क्लियर हो गया है। अब बढ़ते हैं हम इनकम मेथड में। तो बड़ा सिंपल है, इनकम मेथड में फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कौन-कौन है? देखो, एक होता है लैंड, एक होता है लेबर, एक होता है एंटरप्रेन्योर, एक होता है कैपिटल। ये आपको पता होगा ऑलरेडी। अब जो इनकम मेथड में है, अब जो इनकम मेथड में है, जो फॉर्मूला है W plus I plus P plus R। देखो, ये जो लेबर है ये क्या डिमांड करेगा एंड ऑफ द मंथ या एंड ऑफ द ईयर कि मुझे सैलरी दे दो, मतलब वेज। तो W is veg, ठीक है। I मतलब इनकम, सॉरी I मतलब क्या है, इंटरेस्ट। तो इंटरेस्ट कौन डिमांड करेगा, जिसने कैपिटल दिया, I means interest. P कौन डिमांड करेगा, P एंटरप्रेन्योर, जिस जो बिजनेस कर रहा है, जिसने सब रिस्क लिया है, ठीक है। P का मतलब प्रॉफिट। लैंड, जो लैंड ओनर है वो क्या डिमांड करेगा, रेंट दे दो मुझे। तो आर का मतलब क्या है, रेंट। तो इसको जब आप प्लस करोगे उसको वो आपको मिलेगा NDP at the rate factor cost, ठीक है। ये तीनों मेथड से जीडीपी को नापा जाता है। अब हम आगे बढ़ते हैं और सम माइक्रो इकोनॉमिक आइडेंटिटीज को देखते हैं। जीडीपी में अगर आप एनएफआईए को ऐड कर दोगे, ये बड़ा सिंपल चीज है, net factor income from abroad. इसका मतलब क्या है, आपको याद करो इनिशियली मैंने इंडिया का मैप दिखाया था, तो ऑब्वियस सी बात है इंडिया में फॉरेनर्स कंपनी भी है, फॉरेनर भी है। तो फॉरेनर या फॉरेनिंग दूसरे देश की कंपनी जो भी इंडिया में कमा रही है उसको हम माइनस कर देंगे, और जो इंडियंस है ये विदेशों में कमा रही है बैठ के, उनके, अ, इनकम को प्लस कर देंगे, तो हमको क्या मिल जाएगा, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट मिल जाए, मिल जाएगा, जीएनपी। तो उसके बाद ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में अगर हम डिप्रिसिएशन को माइनस करते हैं हमको क्या मिलेगा, net domestic product. Gross national product में अगर हम डिप्रिसिएशन को माइनस करते हैं तो हमको मिलेगा net domestic, net national product. तो इस तरीके से सारा मैक्रो इकोनॉमिक आइडेंटिटीज को आप याद कर लो। सो बढ़ते हैं आगे अब लेटेस्ट डेटा पे, करंट अफेयर वाले पार्ट पे। तो इसमें भी ज़्यादा कुछ है नहीं। देखो ये जो डेटा है ये कौन देता है, M O S P I, ministry of statistics and programme implementation के अंडर में एक ऑफिस है N S O, national statistical office, वो ये डेटा निकालती है। And quarter one of the current financial year which is financial year 23, GDP growth 13.5% से हुआ है, क्वार्टर टू 6.3% से। तो आपको याद क्या करना है, क्वार्टर वन कितना हुआ है 13.5, क्वार्टर टू हुआ है 6.3। तो ये आपको याद कर लेना है, ठीक है। So friends, with this we are done. Let's meet in some other lecture. Till then, unfold your potential. All the best, you know, uh, all the best for all the examination that you will be appearing in 2023. Thank you. And always remember, ixamBee helps you prepare 50% faster.